हेलो एवरीवन, मैं मनीष सिंह librs classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि आप मुझसे पढ़ रहे हैं अपने KVS की परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट जीके के सवाल, तो उसी कड़ी में दो वीडियो आप पहले जान चुके हैं जिसमें हम लोगों ने कुछ मेलों की बात की, कुछ उत्सवों की बात की, कुछ अन्य चीज़ों के बारे में जाना। तो आज उसी क्रम में कुछ और चीज़ों को जोड़ते हुए आते हैं और जानते हैं खेल से जुड़ी हुई कुछ प्रमुख प्रतियोगिताओं के नाम, कुछ प्रमुख दिवस जो वर्ष भर में मनाए जाते हैं। इसके अतिरिक्त हम उन तथ्यों को भी जानें कि क्या होता है रामसर कन्वेंशन, क्यों हमेशा ये चर्चा में बना रहता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की और जानते हैं उन सभी सवालों को जो आपको दिलाएंगे आपकी परीक्षा में सबसे ज्यादा नंबर। सबसे ज्यादा नंबर पाना है, लगातार बने रहना है हमारे साथ। मैं, मेरी पूरी टीम आपको KVS की परीक्षा में शत प्रतिशत सफलता दिलाने के लिए पूरी तरह प्रतिबद्ध है, जिसमें आप सभी सब्जेक्ट्स की क्लास अलग-अलग समयों पर पा रहे होंगे, जैसे ईवीएस की क्लास हो गई या सीडीपी की क्लास जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, दीपक सर और रमाशंकर सर से आप इसके बारे में जान रहे होंगे। तो मैं मनीष सिंह जीके वाले सेक्शन में आज बात करते हैं किसकी, तो आज कुछ प्रमुख खेल प्रतियोगिताओं की। तो बैडमिंटन की अगर बात करें तो बैडमिंटन से जुड़ी हुई प्रमुख प्रतियोगिताओं में एक नाम थॉमस कप है, एक उबेर कप है। ये दोनों सबसे चर्चा में रहते हैं क्योंकि थॉमस कप एक ऐसी प्रतियोगिता जो सिर्फ पुरुषों की टीम द्वारा खेली जाती है, जबकि उबेर कप सिर्फ किसके द्वारा, महिलाओं की। थॉमस कप चर्चा में भी रहा क्योंकि पहली बार इसको भारत ने जीता, पहली बार इतिहास में भारत ने इस कप को जीता। बैडमिंटन की कौन सी प्रतियोगिता, थॉमस कप की। इसके अलावा अन्य प्रतियोगिताओं की बात करें तो Sudirman cup, future series, BFW, BWF विश्व चैंपियनशिप और विश्व ग्रैंड प्रिक्स, ये प्रमुख वार्षिक प्रतियोगिताएं हैं जो कि बैडमिंटन के क्षेत्र में खेली जाती हैं। किसमें? बैडमिंटन के क्षेत्र में खेली जाती है। तो याद रखिएगा, यह दोनों तो विशेष तौर पर आपको याद रखना है। तो पूछे थॉमस कप का संबंध किससे है तो कह देना बैडमिंटन। उबेर कप का संबंध किससे है तो बैडमिंटन। प्रतियोगिता एक ही है, पुरुष वाले प्रतियोगिता को नाम थॉमस कप दिया जाता है जबकि महिला वाले में उबेर कप दिया जाता है। ठीक है, क्या होता है? उबेर कप होता है। चलिए जरा देखते हैं, ठीक है, अन्य कुछ इसी तरह से प्रतियोगिताओं के बारे में जो अन्य खेलों से जुड़ी हुई हैं। आ जाइए जरा, और क्रिकेट की लॉन टेनिस की बात कर रहा है। लॉन टेनिस एक साल में चार प्रमुख ग्रैंड स्लैम खेले जाते हैं। एक साल में चार प्रमुख ग्रैंड स्लैम होते हैं, जिसमें ऑस्ट्रेलियाई ओपन सबसे पहले, फ्रेंच ओपन, विंबलडन और यूएस ओपन। इन चारों को क्या कहा जाता है? एक तो ग्रैंड स्लैम कहा जाता है। याद रखिएगा, क्या कहा जाता है? ग्रैंड स्लैम कहा जाता है, जो किससे जुड़ा है? लॉन टेनिस से। लॉन टेनिस की एक राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिता होती है जो देशों के बीच खोली जाती है, उसे क्या कहते हैं? डेविस कप के नाम से जानते हैं। किसके नाम से? डेविस कप के नाम से जानते हैं। याद रखिएगा। एक ऑस्ट्रेलियाई ओपन, फ्रेंच ओपन, विंबलडन और यूएस ओपन का संबंध किससे है? तो लॉन टेनिस से है। याद रखिएगा, फ्रेंच ओपन को ही रोला गैरो की धरती भी कहते हैं। ठीक, हार्ड कोर्ट पर खेली जाने वाली, हार्ड कोर्ट पर खेली जाने, कोर्ट पर खेली जाने वाली यह प्रतियोगिता फ्रेंच ओपन कौन से कोर्ट पर होती है? तो बाबू याद रखना तुम हमेशा हार्ड कोर्ट पर खेली जाती। तो पूछ दे ग्रास कोर्ट पर कौन सा खेला जाता है, तो विंबलडन जो है वो किस पर खेला जाता है? ठीक, तो याद रखिएगा ग्रास कोर्ट पर खेला जाता है। किस पर? ग्रास कोर्ट पर खेला जाता है। याद रहेगा। किससे जुड़ा हो गया? लॉन टेनिस से जुड़ा हो गया। चलिए जरा बढ़ते हैं अगले पर, देखते हैं अगला क्या है। नेक्स्ट, हॉकी से जुड़े हुई प्रतियोगिताएं हैं। हॉकी में कौन कौन सी प्रतियोगिताएं हैं जरा जाना जाए। ठीक है, तो हॉकी में एक तो विश्व कप हो गया, ठीक, एशिया कप हो गया, Beighton cup, MCC cup, Azlan Shah cup और Aga Khan cup. Azlan Shah cup और कौन सा? आगा खान कप। ये सभी प्रतियोगिताएं किससे जुड़ी हुई हैं? तो हॉकी से जुड़ी हुई हैं। किससे? हॉकी से जुड़ी हुई हैं। ठीक है, बढ़ते हैं अगला, क्रिकेट पर आ जाते हैं। क्रिकेट से भी बहुत सारे सवाल, फुटबॉल से यहाँ पे सवाल है। जानते हैं फुटबॉल में कौन सी बड़ी प्रतियोगिताएं होती हैं? तो federation cup, Durand cup, super cup और कलिंगा कप, ये सभी भारत की प्रतियोगिताएं हैं, विश्व की नहीं है। याद रखिएगा, ये प्रतियोगिताएं कहाँ की हैं? भारत की। किसके क्षेत्र में खेली जाती हैं? तो याद रखें फुटबॉल में। किसमें? फुटबॉल में खेली जाती है। कौन कौन सी? Federation cup, Durand cup, super cup और कौन सा? कलिंग कप खेला जाता है। ठीक है, याद रखिएगा इसको। ठीक, चारों फेडरेशन, डूरंड, सुपर और कलिंग फुटबॉल के क्षेत्र का है और किससे जुड़ा हुआ है? भारत की प्रतियोगिताओं से जुड़ा हुआ है। ठीक है, आ जाते हैं जरा अगले सेशन पर, किससे जुड़ा हुआ है? एक क्रिकेट से। क्रिकेट से सवाल कई बार पूछता है कि देवधर ट्रॉफी का, देवघर नहीं है देवधर है, देवधर ट्रॉफी का संबंध किससे है? तो क्रिकेट से है। रणजी ट्रॉफी क्रिकेट से, दलीप ट्रॉफी, विजय हजारे, ईरानी ट्रॉफी, ये सब भारत की राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में शामिल है। किसमें है? भारत की राष्ट्रीय प्रतियोगिताएं हैं। याद रखिएगा, अंतरराष्ट्रीय स्तर पर विश्व कप होता है, अंतरराष्ट्रीय स्तर पर टेस्ट चैंपियनशिप होता है, चैंपियंस ट्रॉफी होती है, एक और टी ट्वेंटी विश्व कप होता है, अंडर नाइनटीन विश्व कप होता है। ये अंतरराष्ट्रीय स्तर पर बड़ी प्रतियोगिता है। राष्ट्रीय स्तर पर Deodhar trophy, Ranji trophy, Duleep trophy, Vijay Hazare trophy और ईरानी ट्रॉफी किससे जुड़ा है? क्रिकेट से। ठीक, तो ये कुछ खेल से जुड़ी हुई प्रमुख प्रतियोगिताएं हो गई जो किससे जुड़ी हैं? खेल से। ठीक, अब हम इसी सेशन के दूसरे पार्ट पे चलते हैं जहां हम जानेंगे भारत के महत्वपूर्ण दिवसों के नाम। कई बार पूछता है, चर्चा में रहा एक कि आर्द्र भूमि दिवस कब मनाया जाता है। चार ऑप्शन दे देगा, दो फरवरी, चार फरवरी, दस फरवरी, दो मार्च, कुछ भी ऐसा दे देगा। ठीक, तो आपको बताना होगा कि यह विश्व आर्द्र भूमि दिवस, वर्ल्ड वेटलैंड डे कब मनाया जाता है। ऐसे जितने भी प्रकार के सवाल हैं, ठीक, याद रखिए जितना मैं आपको बता रहा हूं, जितने दिवस, दिवस तो हर दिन होता है, कुछ ना कुछ होता है, लेकिन जितना मैं आपको बता रहा हूं उतना आप पढ़ के जाओ, आपका सवाल इससे बाहर नहीं आएगा। ठीक है, लिख के ले लो, इससे बाहर नहीं आएगा। प्रमुख दिवसों की बात करते हैं, पहला किससे जुड़ा है? 4 जनवरी को क्या मनाया जाता है? लुई ब्रेल दिवस। ठीक है, ब्रेल लिपि। ठीक है, पूछेगा आपसे कि ब्रेल लिपि का संबंध किससे है, पूछेगा ब्रेल लिपि का संबंध किससे है, तो क्या कहना, ठीक है, कि दृष्टिबाधित लोगों की पढ़ने की, यानी कि दृष्टिबाधित लोगों को पढ़ने की सुविधा के लिए एक लिपि का आविष्कार किया गया, जिसका आविष्कार लुई ब्रेल नामक, ठीक है, एक व्यक्ति ने किया था, जो कि स्वयं भी दृष्टिबाधित थे। इस वजह से इस लिपि का नाम कहते ब्रेल लिपि, जिसमें हाथ से छूकर अक्षरों को पहचाना जाता है। क्योंकि लुइस ब्रेल जिनकी बचपन में ही आंख चली गई थी, पढ़ने की बहुत ज्यादा शक्ति थी, बहुत ज्यादा उनके अंदर क्षमता थी, एक जिज्ञासा थी, जिस वजह से वो पढ़ना चाह रहे, पढ़ नहीं पा रहे। तब उन्होंने कुछ उभरे हुए अक्षर पहचाने, तो उनकी माँ ने उसमें सहायता किया और एक लिपि बनी, कौन सी? ब्रेल लिपि, दृष्टिबाधित छात्रों के लिए। ठीक है, 9 जनवरी को मनाते हैं प्रवासी भारतीय दिवस। 9 जनवरी को ही क्यों मनाते हैं? क्योंकि 9 जनवरी 1915 को महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से लौटकर भारत आए थे, इसलिए प्रत्येक वर्ष 9 जनवरी को हम मनाते हैं प्रवासी भारतीय दिवस। 10 जनवरी विश्व हिंदी दिवस। 21 फरवरी एक अंतरराष्ट्रीय मातृभाषा दिवस। 21 फरवरी याद रखिएगा, अंतरराष्ट्रीय मातृभाषा दिवस। यहाँ यह भी फरवरी माह में एक और जान लीजिए जो कि इंपॉर्टेंट भी है हमारे लिए कि 2 फरवरी को क्या मनाया जाता है। ठीक है, तो याद रखिएगा विश्व आर्द्र भूमि दिवस यानी वेटलैंड डे। आर्द्र भूमि दिवस कब मनाया जाता है? तो 2 फरवरी को मनाया जाता है। ठीक है, कब? 2 फरवरी को मनाया जाता है विश्व आर्द्र भूमि दिवस। ठीक, इस बार का इसका थीम क्या रहा? कई बार थीम भी पूछ देता है कुछ इंपॉर्टेंट का, तो याद रखिए लोगों और प्रकृति के लिए आर्द्र भूमि कार्रवाई, यानी कि इसकी थीम क्या रही है? लोगों और प्रकृति के लिए आर्द्र भूमि कार्रवाई, यानी wetland action for people and nature, आर्द्र भूमि कार्रवाई। ठीक, इसका संबंध याद रखें आर्द्र भूमि दिवस से है, जो कब मनाया जाता है? 2 फरवरी को मनाया जाता है। 2 फरवरी 2023 को यह दिवस मनाया गया, जिसकी थीम रही wetland action for peoples and nature. ठीक है, चलिए जरा बढ़ते हैं आगे की तरफ। ठीक, अगला क्या है? 8 मार्च अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस। महिलाओं के सम्मान के लिए दिया जा मनाया जाने वाला यह पुरस्कार बहुत ही ज्यादा, यह दिवस बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है कि अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाते हैं, तो आप कहते हो सर 8 मार्च को मनाया जाता है। तो 8 मार्च को, ठीक है, मनाया जाता है। तो इस बार की इसकी थीम क्या रही सर, ये भी बता दीजिए। तो एक अस्थाई कल के लिए आज लैंगिक समानता, तो याद रखिए, ठीक है, इसका क्या है? एक अस्थाई कल के लिए, एक अस्थाई कल के लिए आज लैंगिक समानता, आज लैंगिक समानता किसकी थीम है? तो याद रखेंगे यह थीम है किसका? अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस, अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस जो कि 8 मार्च को मनाया जाता है। 22 मार्च को क्या मनाते हैं सर? तो 22 मार्च को तो जल संरक्षण, याद रखें विश्व में 97.2% हिस्से पर पानी जो है खारा है, यानी कि लगभग 3% पानी ही है जो पीने योग्य है। अगर इसे बचाना है तो हमको जागरूक रहना होगा। इस जागरूकता को बढ़ाए रखने के लिए हर वर्ष 22 मार्च को हम क्या मनाते हैं? विश्व जल संरक्षण दिवस। क्या मनाते हैं? विश्व जल संरक्षण दिवस। कब मनाते हैं? तो याद रखिएगा, ठीक है, 22 मार्च को, ठीक, जिसका प्रमुख थीम रहा भूजल अदृश्य को दृश्यमान, यानी जो समाप्त हो रहा है उसे बचाए रखने की आवश्यकता है। इस वजह से इसकी थीम क्या रही, किसकी? ठीक है, तो विश्व जल संरक्षण दिवस की भूजल अदृश्य को दृश्यमान, किसकी थीम रही? जल संरक्षण दिवस की। ठीक, इसी प्रकार इसको आप नोट करते चलेंगे। ये तो पीडीएफ में मिल जाएगा, लेकिन जो भी बोल रहा हूं, जो लिख रहा हूं, वो सारा का सारा आप याद से अपनी कॉपी में भी लिखेंगे कि क्या थीम रही है। ठीक है, यानी कि अगर आप तो कहोगे कि सर फरवरी में पढ़ा रहे हैं, मार्च की बात कर रहे हैं, तो मार्च बाबू 2022 वाला थीम पूछेगा ना। ठीक है, अभी 23 वाला नहीं हुआ है तो 23 नहीं पूछेगा, 22 वाला हो चुका है तो 22 वाला थीम पूछेगा। चलिए जरा बढ़ते हैं अगले अगले पेज पर, देखते हैं क्या है अगले पेज पर। ठीक है, 22 मार्च तक पहुंचे हैं। 23 मार्च को विश्व मौसम विज्ञान दिवस, 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। ठीक है, याद रखिए कब? 7 अप्रैल को वर्ल्ड हेल्थ डे मनाते हैं। ठीक, कब? 7 अप्रैल को, जिसकी थीम क्या है? हमारा ग्रह हमारा स्वास्थ्य। इसका थीम क्या है? हमारा ग्रह हमारा स्वास्थ्य। किसकी थीम है? तो ये थीम है, याद रखिएगा, विश्व स्वास्थ्य दिवस की, हमारा ग्रह हमारा स्वास्थ्य, our planet our health, our planet our health theme है किसकी? ठीक, तो याद रखिए विश्व स्वास्थ्य दिवस की। 22 अप्रैल को क्या मनाते हैं? विश्व पृथ्वी दिवस। 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस मनाते हैं और जिसकी थीम है इन्वेस्ट इन आवर प्लेनेट। ठीक, दो बार हो गया है, याद रखिएगा, इन्वेस्ट इन आवर प्लेनेट किसकी थीम है? तो याद रखें विश्व पृथ्वी दिवस की थीम जो कि 22 अप्रैल को मनाया जाता है, इसकी थीम है invest in our our planet, यानी कि हमारे ग्रह पर निवेश, हमारे ग्रह में निवेश की बात करता है कौन सा? विश्व पृथ्वी दिवस जो कि 22 अप्रैल को मनाया जाता है। ठीक है, तो जरा देखते हैं अगला कि तीन एक मई को अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस मनाया जाता है। 3 मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस की बात हो रही है। किसकी हो रही है? विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस की। ठीक, याद रखें, विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस यह दुनिया भर में प्रेस यानी कि मीडिया पर बढ़ रहे खतरे को दर्शाता है। इसी वजह से इसकी थीम कुछ इस तरह रखी गई कि जर्नलिज्म अंडर थ्रेट, यानी धमकी के अंदर, डर के अंदर जो पत्रकारिता को बढ़ावा देने वाला कार्यकर्ता, तो किस तारीख को मनाया जाता है? याद रखिए 3 मई को मनाया जाता है विश्व स्वतंत्रता दिवस। हम जिस देश में रहते हैं यहाँ पर, हम जिस देश में रहते हैं यहाँ पर प्रेस को सही तौर पे आजादी नहीं मिल रही, इस वजह से हम इस सूचकांक में सबसे खराब देशों वाले श्रेणी में आते हैं। ठीक है, चलिए जरा अगला देखते हैं। 22 मई, 22 मई को क्या है? अंतर्राष्ट्रीय बायोडायवर्सिटी दिवस, इंटरनेशनल बायोडायवर्सिटी दिवस। जैव विविधता, किसी स्थान विशेष पर प्रजातियों की विविधता को क्या कहते हैं? जैव विविधता कहा जाता है। याद रखिए क्या कहा जाता है? जैव विविधता का स्थान विशेष पर। इसके लिए प्रत्येक वर्ष 22 मई को, ठीक है, आयु वैश्विक संस्थाओं द्वारा मनाया जाता है क्या? अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस। सभी के, सभी जीवन के लिए एक, ठीक कहा जाए कि साझा भविष्य का निर्माण, सबके जीवन के लिए एक साझा भविष्य का निर्माण, इसकी थीम रही है। इंपॉर्टेंट है, जो ये थीम लिख रहा हूं मैं वो आपके लिए ज्यादा महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। जिसका भी थीम लिख रहा हूं तो क्या है? सभी के जीवन के लिए, सभी के जीवन के लिए, ठीक है, किसके निर्माण की बात कर रहा है? एक साझा भविष्य की निर्माण की बात कर रहा है। किसका? एक साझा भविष्य का निर्माण। किससे जुड़ा है? तो बायोडायवर्सिटी डे जो कि मनाया जाता है 22 मई को। किसको? 22 मई को। तो याद रखिएगा ये किसकी बात हो गई, ठीक, 22 मई को मनाते हैं, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस। 31 मई को होता है विश्व तंबाकू दिवस। तंबाकू का निषेध करिए, ठीक है, इससे बचने का प्रयास करिए। कब मनाया जाता है? तो याद रखिए 21 मई को मनाया जाता है। अगला इंपॉर्टेंट क्या आ जाता है? 5 जून, ठीक है, विश्व पर्यावरण दिवस। किसकी बात करता है? विश्व पर्यावरण दिवस। केवल एक ही पृथ्वी है, केवल एक ही पृथ्वी है, बचा सकते हो तो बचा लो। इस, इस लक्ष्य के साथ इस बार का यानी 2022 का थीम रखा गया। किसका? 5 जून, यानी कि किसकी बात करता है? विश्व पर्यावरण दिवस। कब मनाया जाता है? तो 1 जून को मनाया जाता है, ठीक है। इसी तरह से यदि बात करें 5 जून को मनाया जाता है। इसी तरह से अगर बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय, ठीक है, योग दिवस कब मनाया जाता है? 21 जून को। आप सब जानते हो इस दिवस की शुरुआत भारत के प्रयासों से ही हुई है, जिसमें फ्रांस ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। भारत के प्रयासों से अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पूरी दुनिया मना रही है, जो कि 21 जून, जो कि उत्तरी गोलार्ध का सबसे बड़ा दिन होता है, उस दिन सूर्य की ऊर्जा सबसे ज्यादा मिलती, इसलिए 21 जून को मनाते हैं अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस। 1 जुलाई को भारत में चिकित्सक दिवस का आयोजन किया जाता है। याद रखें किसकी? चिकित्सक दिवस को पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री, ठीक है, एक याद रखें विधान चंद, ठीक है, वीसी पुरस्कार जिसे विधान चंद्र राय के जन्म, डॉक्टर विधान चंद्र राय के जन्म दिवस पे हम मनाते हैं चिकित्सक दिवस। कब? एक जुलाई को। ग्यारह जुलाई को क्या मनाते हैं? तो याद रखिएगा ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है विश्व जनसंख्या दिवस। ग्यारह जुलाई को क्या मनाते हैं? विश्व जनसंख्या दिवस मनाते हैं। ठीक, बारह अगस्त अंतरराष्ट्रीय युवा दिवस, उनतीस अगस्त राष्ट्रीय खेल दिवस। भारत का राष्ट्रीय युवा दिवस जो है बारह जनवरी को मनाया जाता है, जो कि जन्म दिवस होता है किसका? तो आप जानते हैं स्वामी विवेकानंद का, जबकि दुनिया में यह मनाया जाता है कब? बारह अगस्त को। राष्ट्रीय खेल दिवस उनतीस अगस्त जन्म दिवस होता है मेजर ध्यानचंद का, ठीक, इस वजह से मनाया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं जरा, अगस्त के बाद सितंबर में आते हैं। आठ सितंबर को विश्व साक्षरता दिवस। आठ सितंबर को क्या मनाया जाता है? विश्व साक्षरता दिवस। दुनिया में साक्षरता को बढ़ाने के लिए आठ सितंबर को साक्षरता दिवस। चौदह सितंबर को मनाया जाता है भारतीय हिंदी दिवस, क्योंकि चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत की राज राजभाषा के तौर पर, ठीक है, हिंदी को अपनाया गया था, जिस वजह से हम मनाते हैं कब? चौदह सितंबर को भारतीय हिंदी दिवस मनाते हैं। सोलह सितंबर विश्व ओजोन परत संरक्षण दिवस, क्योंकि सोलह सितंबर 1987 को एक मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, कौन सा प्रोटोकॉल? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल अस्तित्व में आया था। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल अस्तित्व में आया था, जिस वजह से हर साल 16 सितंबर को मनाते हैं क्या? विश्व ओजोन परत संरक्षण दिवस। विश्व ओजोन परत संरक्षण दिवस। पृथ्वी पर जीवन की रक्षा के लिए एक वैश्विक सम्मेलन किया गया था, जो कि सूर्य से आने वाली खतरनाक पराबैंगनी किरणों को ठीक पृथ्वी पर आने से रोकता है। कौन सी परत? ओजोन परत समताप मंडल में मिलती है, याद रखिएगा, पंद्रह से पैंतीस किलोमीटर तक। ठीक है, जरा आगे बढ़ते हैं। सोलह अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस, ग्यारह नवंबर राष्ट्रीय शिक्षा दिवस। ठीक, हमारे प्रथम शिक्षा मंत्री अबुल कलाम आजाद, हमारे प्रथम शिक्षा मंत्री अबुल कलाम आजाद के जन्म दिवस के अवसर पर हम मनाते हैं क्या? ठीक है, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस। एक दिसंबर को विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है। ठीक, और उसी तरह से अगर याद रखें दस दिसंबर मानवाधिकार दिवस, सभी के लिए प्रतिष्ठा, स्वतंत्रता और न्याय। ठीक है, मानवाधिकार दिवस याद रखिएगा, सभी के लिए स्वतंत्रता, जितना थीम लिख रहा हूं वो विशेष तौर पर याद रख लीजिएगा, प्रतिष्ठा और न्याय। इसका संबंध किससे है? विश्व मानवाधिकार दिवस से। चौबीस दिसंबर को मनाते हैं राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस। ठीक, तो ये हो गए आपके कुछ प्रमुख दिवस जो कि वर्ष भर में क्या होते हैं, मनाए जाते हैं। ठीक है, कुछ दिवस और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट एक दिवस है, याद रखिए, उन्नीस नवंबर को शौचालय दिवस मनाया जाता है। कब? उन्नीस नवंबर को।
19 नवंबर क्या है? विश्व शौचालय दिवस। विश्व शौचालय दिवस कब मनाया जाता है? 19 नवंबर को मनाया जाता है, ताकि खुले में शौच मुक्त पूरी दुनिया को बनाया जा सके। इस वजह से 19 नवंबर को हम ये दिवस का आयोजन करते हैं। तो ये हो गए आपके प्रमुख दिवस जो कि साल भर में मनाए जाते हैं। तो जरा बढ़ते हैं अगले तरफ और जानते हैं कि इस रामसर सम्मेलन क्या है, या प्रमुख पुस्तक की बात है। किसकी बात है? प्रमुख पुस्तक जो हाल फिलहाल में चर्चा में रही है। तो विनिंग द इनर बैटल किसकी पुस्तक है? सेन वॉटसन की। जीते जी इलाहाबाद, याद रखिए ममता कालिया, ठीक है, भारत की प्रसिद्ध विद्वान लेखिका कौन? ममता कालिया ने एक पुस्तक लिखी जीते जी Allahabad. From dependence to self reliance, doctor Reliance, doctor Bimal Jalan जो कि आरबीआई के पूर्व गवर्नर है, उनकी ये प्रमुख पुस्तक है। अंबेडकर ए लाइफ, चर्चा में रहने वाले राज्यसभा सांसद शशि थरूर की पुस्तक है। एक the journey of a nation 75 years of Indian economy, Sanjay Baru, doctor Manmohan Singh के निजी सचिव रहे कौन? संजय बारू, जिनकी एक किताब एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर बहुत चर्चा में रही थी। उन्होंने लिखा कौन सा? The journey of a a nation 75 years of Indian economy, Sanjay Baru ने। इंडिया डिवाइडेड, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की एक पुस्तक है, कई बार पूछा है किसने लिखा इंडिया डिवाइडेड, तो याद रखिए किसने? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने इस पुस्तक को लिखा। ठीक है, आ जाते हैं जरा आगे। The hero of Tiger Hill, the hero of Tiger Hill, retired सूबेदार हैं मेजर योगेंद्र सिंह यादव, इन्होंने पुस्तक लिखी कौन सी? The hero of Tiger Hill का नाम आते ही आपके दिमाग में एक नाम आ जाता है किसका? विक्रम बत्रा का। ठीक है, किसका? विक्रम बत्रा, 1999 कारगिल युद्ध। Gautam Adani, the man who changed India, R N Bhaskar. ठीक है, हाल फिलहाल में शेयर मार्केट में उनकी वैल्यूज कम हुई, जिसके कारण एक दुनिया के तीसरे नंबर सबसे अमीर व्यक्ति से अचानक से वो पहुंच गए इक्कीसवें नंबर पर। हालांकि अब फिर से शेयरों में उछाल देखने को मिल रहा है, तो जल्द ही पुराने स्थानों पर आ सकते हैं। Not just a night watchman, Vinod Rai, पूर्व सीएजी रहे, भारत के पूर्व सीएजी, ठीक है, यानी कि पूर्व नियंत्रक एवं महालेखा रहे विनोद राय, उन्होंने किस पुस्तक लिखी? Not just a night watchman. ठीक, कुछ समय के लिए इन्हें बीसीसीआई का प्रशासक नियुक्त किया गया था, तब इन्होंने पुस्तक लिखी थी। Listen to your heart, Ruskin Bond. ठीक, गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा, इस नाम से कौन वाकिफ नहीं होगा नीरज चोपड़ा पर, तो उनकी किताब, उनके ऊपर आधारित किताब नवदीप सिंह गिल ने लिखी। फियरलेस गवर्नेंस कई बार पूछा गया है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिए किरण बेदी की पुस्तक है। किरण बेदी भारत की पहली महिला आईपीएस। कुछ पुरानी किताबों पे आ जाया जाए तो रत्नावली, इसके अलावा ठीक है नागानंद।
इसके अलावा प्रियदर्शिका, ठीक, ये तीनों किताबें या तीनों नाटक जो हैं वो किससे जुड़े हैं? हर्षवर्धन ने। किसने? हर्षवर्धन। उत्तर भारत का या भारत का अंतिम हिंदू राजा जिसे कहा जाता है, ठीक है, अंतिम हिंदू सम्राट जिसे कहते हैं वो हर्षवर्धन, जिसने कन्नौज को राजधानी बनाकर अपना शासन चलाया। उनकी तीन प्रमुख नाटक हैं या के पुस्तक हैं, एक का नाम प्रियदर्शिका, एक रत्नावली, एक नागानंद। मृच्छकटिकम शूद्रक ने लिखी। याद रखिए मृच्छकटिकम पहली पुस्तक है जिसने पहली बार उच्च पात्रों को सिर्फ ब्राह्मण और क्षत्रिय धर्म से नहीं लिया गया, यानी कि निम्न वर्ण के लोगों को भी लिया गया। एक ब्राह्मण, एक ठीक है, जिसमें नायक को एक ब्राह्मण था और नायिका को एक अप्सरा दिखाया गया। गुलामगिरी ज्योतिबा फुले की पुस्तक है। पद्मावत मलिक मोहम्मद जायसी की, जायसी हमेशा चर्चा में रही क्योंकि यह किताब है जो बताती है कि अलाउद्दीन और रानी पद्मावती, पद्मावती के ठीक प्रेम प्रसंगों की बात करता है, लेकिन ये बात पूरी तरह से प्रमाणित नहीं है। ठीक, पद्मावत में मलिक मोहम्मद जायसी ने लिखा। मुद्रा राक्षस, कौटिल्य के कूटनीतियों का वर्णन मुद्रा राक्षस में विशाख दत्त ने किया। एक हर्षवर्धन के दरबार में रहा करते थे बाणभट्ट, बाणभट्ट ने एक कादम्बरी लिखा और एक लिखा हर्षचरित। ये प्रमुख पुस्तक जो कि ऐतिहासिक हैं, इन्हें भी याद रखिएगा। ठीक, सब के सब आपके लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाले हैं। बुद्ध चरित अश्वघोष, किसने लिखा? अश्वघोष ने। My experiment, experimental, experiment with, my experiment with truth, याद रखिएगा विथ ट्रुथ, महात्मा गांधी ने अपने सत्य के प्रयोग की बात की। रिपब्लिक कई बार पूछा है कि महान दार्शनिक प्लेटो जो कि सुकरात का शिष्य, अरस्तु का शिष्य था, उसने कौन सी पुस्तक लिखी? सत्यार्थ प्रकाश दयानंद सरस्वती की पुस्तक है। मिताक्षरा और दायभाग जो कि कानून से जुड़े हैं, मिताक्षरा विज्ञानेश्वर की और दायभाग किसकी? जीमूत वाहन की। किसकी है? जीमूत वाहन की। ये कुछ प्रमुख पुस्तकें ऐतिहासिक रूप से आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली हैं, ठीक, क्योंकि यह आपकी परीक्षा में आपकी सफलता को महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगी। कुछ महत्वपूर्ण पुरस्कार भी जानते हैं। ज्ञानपीठ पुरस्कार सत्तावनवां कोंकणी भाषा के लिए दामोदर मौजो को दिया गया। व्यास सम्मान, व्यास सम्मान असगर वजाहत को इकतीसवां नंबर का दिया गया। सरस्वती सम्मान इकतीसवां सरस्वती सम्मान प्रोफेसर रामदरस मिश्रा। मूर्ति देवी पुरस्कार प्रोफेसर विश्वनाथ तिवारी को दिया गया। रॉयल गोल्डन मेडल बालकृष्ण दोषी को दिया गया। ये कुछ प्रमुख पुरस्कार जो आने वाले हैं, ये लिख के लोग सवाल इसी से आने हैं। बस आपको बस अपने दिमाग में बैठाए रखना है, ठीक है। लगातार बस आप एक बार रिवाइज पूरा वीडियो देखो और फिर पीडीएफ डाउनलोड करो। कुछ प्रमुख समितियों और आयोग की बात करें, ये सब इंपॉर्टेंट होने हैं, ये मान के रख लो, ठीक है। ये आपकी परीक्षा में उस स्थान पे आपको ले जाएंगे जहां से आप अपने आप को पाएंगे कि हम क्यों दूसरों से आगे आगे बढ़ते रहना है।
ठीक, लगातार आगे बढ़ते रहना है और अपना, अपने परिवार का, खुद का सम्मान ऊंचा करना है। सम्मान ऊंचा करने के लिए नौकरी पानी होगी, क्योंकि आप सब उन परिवारों से हैं जहां पर ये नौकरियां आपको अगले अगले स्तर तक ले जा सकती हैं। तो इसके लिए दिन रात मेहनत करोगे तब जाकर, क्योंकि डरना नहीं है। एक दिन और भी बताया आपको कि आलस विचलन डर सब है तेरे अंदर, आलस विचलन डर सब है तेरे अंदर, तू क्यों डरता है, तो खुद भी है एक सिकंदर। तो आप सिकंदर का अर्थ ये होता है विश्व विजेता, तो आप विजेता हैं और ये मुझे पूर्ण विश्वास है कि आप जो है इस परीक्षाओं में अच्छा नंबर लाके अपनी नौकरी को, अपने इस सपने को साकार करेंगे। सपने को साकार करना है, ठीक, तो लगातार मेहनत करनी होगी, हर उस चीज को जानना होगा, कहीं से भी कुछ भी चीज बाहर न रहनी पाए, कहीं से भी ये न लगे कि ये छूट गया, ये नहीं आ रहा है, कुछ भी नहीं छूटना है, सब होगा, बस प्रयास तो करो। ठीक, प्रयास करना होगा। कहा भी गया है कि मंजिल उन्हें ही मिलती है जो घर से बाहर निकलते हैं, ठीक है, और जो घर से बाहर ही नहीं निकला वो मंजिल की बात क्या करे, मंजिल के बारे में सिर्फ सोचता रहता है। तो आप बस ये मत सोचो, ठीक, कि नौकरी मिल जाएगी तो ये करूंगा, नौकरी मिल जाएगी तो गाड़ी खरीदूंगा, सिर्फ सोचने से नहीं, करने से होगा। ठीक है, कुछ भी सोचना नहीं है, बस करना है, करना है तो करना है, इस लक्ष्य के साथ आगे बढ़ो। ठीक, रघुराम राजन समिति किस क्षेत्र से जुड़ी है? वित्तीय क्षेत्र में सुधार से। वांचू समिति का संबंध प्रत्यक्ष कर, कर दो प्रकार की, प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष। जीएसटी किस प्रकार का कर है? तो आप कहते हो सर अप्रत्यक्ष है, हमारे ऊपर थोड़ी ना लगता, सामान के ऊपर लगा था लेकिन पेमेंट तो मैं कर रहा हूं। ठीक है, इस मार्कर के ऊपर लगा है कर, लेकिन ये मार्कर तो नहीं पैसा दे रहा है ना, पैसा तो मैं दे रहा हूं। तो जो कर दूसरे वस्तु, दूसरे वस्तु पर लगे लेकिन वहन आप कर रहे हैं, वो अप्रत्यक्ष होता है। लेकिन हमारी इनकम पर लगा जो टैक्स होता है, इनकम कर, इनकम टैक्स, वो तो इनकम से ही काट लिया जाता है। इसलिए वांचू समिति प्रत्यक्ष कर से जुड़ी है। स्वामीनाथन समिति जनसंख्या से जुड़ी है। राजमन्नार समिति केंद्र राज्य संबंधों से है। जानकी रमन प्रतिभूति घोटाला, शेयर घोटाला से जुड़ा हुआ है। एक नाम सुना होगा हर्षद मेहता का, उसके बाद से जरूरत पड़ी कि कुछ छानबीन किया जाए तो जानकी रमन समिति का गठन किया गया। ठीक, आगे बढ़ते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट पूछेगा सरकारिया आयोग का संबंध किससे है? आर एस सरकारिया, केंद्र राज्य संबंध, सबसे ज्यादा इसी के सुझावों को माना गया। एक दांतेवाड़ा समिति का संबंध बेरोजगारी के अनुमान से है। भारत में सर्वाधिक बेरोजगारी कौन सी है? प्रच्छन्न बेरोजगारी। ये कौन सी बेरोजगारी है? एक कि आपको लग रहा है आप काम कर रहे हो, रोजगार में हो, लेकिन वास्तव में आप बेरोजगार हो। जो काम दो लोग कर सकते हैं वो तीन लोग कर रहे हैं, तो तीसरा व्यक्ति बेरोजगार है, प्रच्छन्न बेरोजगारी। राज समिति कृषि जोत पर भी टैक्स लगा दिया जाए। महालनोबिस समिति राष्ट्रीय आय से जुड़ी है। गोस्वामी समिति औद्योगिक रुग्णता यानी कमजोरी से जुड़ी है गोस्वामी समिति। ठीक, ये सारी समितियां दिमाग में बैठाए रखना है। एक रामसर कन्वेंशन हमेशा चर्चा में आता है।
दुनिया में बहुत सारी जगहों पर दलदली स्थान है, झीलों के किनारे, ठीक, ये जगहें चिड़िया के लिए, पक्षियों के लिए एक स्वर्ग से जैसे होते, लेकिन जब ये संवेदनशील हो जाते तो उनके बचाने के प्रयास के लिए वैश्विक स्तर पर एक सम्मेलन बुलाया गया ईरान के रामसर शहर में। आर्द्र भूमियों व उनके संसाधनों के संरक्षण व विवेकपूर्ण ढंग से उपयोग हेतु एक 2 फरवरी 1971 को ईरान के रामसर शहर में रामसर कन्वेंशन को अपनाया गया। इसे लागू किया गया 1975 में और विश्व का जो पहला रामसर स्थल है, जो विश्व का पहला रामसर स्थल है वो चुना गया एक ऑस्ट्रेलिया के कोबुर्ग प्रायद्वीप। विश्व का पहला रामसर साइट कौन है? कोबुर्ग प्रायद्वीप, ऑस्ट्रेलिया। विश्व आर्द्र भूमि दिवस पहली बार हम लोग मनाए 2 फरवरी उन्नीस सौ सत्तानवे को। अगर भारत की बात करें तो भारत इस रामसर कन्वेंशन में 1 फरवरी उन्नीस सौ बयासी को पहली बार शामिल हुआ और भारत के पहले स्थल में चिल्का झील, उड़ीसा का कौन सा? चिल्का झील, एक, और दूसरा केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान जो कि राजस्थान में है, दोनों 1981 में रामसर स्थान शामिल, रामसर स्थान के तौर पे शामिल किए गए। भारत में वर्तमान में 75 रामसर स्थल हैं, यूपी में जिसमें 10 हैं, सबसे ज्यादा तमिलनाडु में है, याद रखेंगे। ठीक, सबसे ज्यादा कहां पर है? तमिलनाडु में। आ जाते हैं जरा कुछ और भी चीज लिखा। भारत का सबसे बड़ा रामसर स्थल चिल्का झील है और छोटा में रेणुका झील है। छोटा कौन सा है? रे, रेणुका झील है। ठीक, अगर बात करें हम मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड की, मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड क्या होता है? ठीक, वे आर्द्रभूमि जिनकी स्थिति अत्यंत खराब है या खराब हो रही है, होने की संभावना है, जिन्हें संरक्षण की बहुत ज्यादा आवश्यकता है, उसके लिए एक नया रिकॉर्ड क्या बना दिया जाए? मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड बना दिया जाए। क्या बना दिया जाए? मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड बना दिया जाए। ठीक, ऐसे स्थानों को मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में शामिल किया जाता है। ठीक है, याद रखिएगा। भारत का वो स्थल जो मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में शामिल है वो एक तो राजस्थान का कौन सा? केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान, दूसरा ठीक मणिपुर का केबुल लामजाओ जो कि तैरता हुआ नेशनल पार्क है। ठीक, तो ये कुछ प्रमुख आज के सेशन के प्रमुख बातें रही। इनसे हम लोगों ने जाना कुछ प्रमुख खेलों के बारे में, कुछ प्रमुख दिवस, कुछ प्रमुख पुस्तक, कुछ प्रमुख पुरस्कार, कुछ आयोग और इसके साथ साथ रामसर कन्वेंशन को भी समझा गया। ठीक है, तो आज के सेशन में बस इतना ही। बस हमारे साथ बने रहिए। निश्चित तौर पर जीएस वाले, जीके वाले सेक्शन में आपको कभी ये नहीं लगेगा कि ये चीज तो मैंने सुना ही नहीं। तो बस लगातार बनिए। टेलीग्राम से आप पीडीएफ डाउनलोड करिए, जो चीजें अलग से बोल रहा हूं उसे उसी पीडीएफ पर प्रिंट आउट निकलवाइए और उससे लिखिए, फिर देखिए सफलता मिलती है कि नहीं।
साथ बनिए, जैसा कह रहा हूं वैसा करिए, निश्चित तौर पे गारंटी है आप KVS की परीक्षा में या अन्य सभी परीक्षाओं में बहुत ही महत्वपूर्ण होने, ठीक है। यह ऐसी चीज है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ KVS के लिए ही बात हो रही है, सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। कोई भी परीक्षा हो, कल होने जा रही बिहार पीसीएस की परीक्षा में भी इंपॉर्टेंट है, ठीक, या आने होने वाली अन्य परीक्षाओं में भी समान रूप से उपयोगी है। तो आप सब लोग इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करिएगा ताकि ज्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंचे। आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए आपको टाटा बाय बाय, मिलते हैं जल्द ही अगली वीडियो में और कुछ नई जानकारी के साथ।